मैंने ना सोच लिया है, मुझे ना किसी स्टोरी का अध्याई लिखना है पता है कितनी जिम्यदारी का काम होता है किसी स्टोरी का एंड लिखना कि मानो सब इंतिजार में हो कि सारी कहानी में जो कुछ भी दिखाया गया हो वो लास्ट में आके खतम हो जाएगा मुझे बस वो end बनाना है पर थोड़ा अलग सा और अजीब सा सच कहूं तो बिलकुल बेहुदा सा एक ऐसा अंत जिसे पढ़के आप कहो कि यहां से तो कहानी की सुरुवात होनी चाहिए कि मानो जैसे किसी मूवी की प्रेम कहानी मैं प्रेमियो को लड़ा कर जिता कर बड़े प्यार से मिलाना चाहता हूँ और फिर जुदा कर देना चाहता हूँ बिलकुल सही लगेगा न इस जमाने के लिए जहां हीर और राजा मर गए मिलने के लिए और वहीं इस जमाने में मिलने के बाद कितनी आसानी से छोड़ देते हैं कि मानो प्यार की कोई उमर हो जो जमाने के साथ कम होती जा रही हो और अब तो पैदा होते ही खतम हो जाती है फिर ये जो सपनों की कहानिया जो बस संगर्स से बरी है उसमें मैं खाली संगर्स रहने देना चाहता हूं और जीत निकाल देना चाहता हूं क्योंकि तभी तो आपकी खुद की कहानी दिखेगी उसमें सुबे आट बजे उठे सुरत की ट्रेन पकड़ी बीड से लड़े क्योंकि 10 बजे का ओफिस मिस ना हो सके फिर पूरे दिन का काम करने के बाद बॉस की दाट खाने के बाद आप विराड की ट्रेन में चड़े उसी बीड से मुलाकत की जो आपी की तरह है नाखुश और ये आपने हर दिन 4 हफते 12 मेने तक किया और अब मुझे इससे कोई तकलिफ नहीं है तकलिफ मुझे इस बात से है कि एंडिंग में आप पुछते हो मैं ये क्यूं कर रहा हूँ कहते है आम लोगों को कितने भी सपने बेच दो तो एंड में उनकी मजबूरी तकलिफ ही देती है तो मैं आपकी तकलिफ ले लेना चाहता हूँ आपको आपकी ही कहानी सुनाना चाहता हूँ इतनी बार कि end में आप ही कह बैठो कि कितनी बेकार कहानी है कितनी बेउदा है और फिर आप उसे बदल दो मेरी किताब में नहीं आपकी जिन्दगी में